Hello friends, this is Rohit. आज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये तो सबसे पहले तो ये बताना चाहता हूँ कि ये Vitara Brezza कार है, ZXI plus model है और यहाँ पे ये इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है इसका। इसमें आप एक, एक चीज़ देख रहे होंगे कि इसमें जो एवरेज नज़र आ रही है, ये कई लोग को बड़ा ये है कि ये एक्चुअल माइलेज है कार की, बट ये एक्चुअल माइलेज नहीं है कार की, ये सिर्फ एक एवरेज बना रही है कार की। जैसे आप लॉन्ग रूट पे चलाओगे ये बढ़नी शुरू हो जाएगी, जब आप इसको सिटी में ड्राइव करोगे तो ये कम होनी शुरू हो जाएगी, बट ये एक्चुअल में माइलेज नहीं है, ये सिर्फ एक एवरेज बना रही है पिछली जो कि अब तक बन रही है। बट अगर आप एक्चुअल में माइलेज इसकी देखना चाहते हो तो मैं आपको तरीका बताता हूँ कि आप कैसे माइलेज दे सकते हो। आप देख रहे हो कि इसके राइट हैंड साइड पे ये, ये नोब है, इस नोब को आप अगर प्रेस करके रखोगे तो ये ज़ीरो हो जाएगी। ये जैसे ये मैं कर रहा हूँ, देखो ये देखो ज़ीरो हो गई। अब आप यहाँ से जहाँ पे भी जाओगे ये आपको अप्रोक्सीमेटली एक्चुअल माइलेज जो आप ये, ये आपको दे रही है वही आपको शो करेगी, ठीक है। और इसको देखने का एक और तरीका ये है कि जैसे ये ZXI model और ZXI plus model में जैसे ये टच स्क्रीन आता है, तो इसमें भी आप देख सकते हो कि ये ऐसे करके आप इसके अंदर जाओ, यहाँ पे हिस्ट्री आती है, हिस्ट्री पे क्लिक करो और आप देख सकते हो कि ये जो माइलेज शो कर रहा है, आप कहोगे कि ये तो बहुत कम माइलेज शो कर रहा है, बट एक्चुअल में ये है कि जब आप आपकी गाड़ी स्टार्ट होगी उसके बाद जब आप जहां पे भी पहुंचोगे, चाहे वो पाँच किलोमीटर है, चाहे वो दस किलोमीटर है, चाहे वो पचास किलोमीटर है, वहां तक शुरू होने से पहले, शुरू होने के बाद और पहुंचने तक, गाड़ी बंद होने तक जितनी उसने माइलेज दी होगी वो यहाँ पे शो करेगा। जैसे ये 9.5 है, ये 6.1 है, ये 6.9 है, ये भी एक एवरेज, ये भी एक माइलेज है कि मैंने जैसे दो गलियां छोड़ के गया, तो दो गलियों में तो बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक के में कहाँ कैसे ये माइलेज दे जाएगा, ठीक है ना। तो इसीलिए ये इतनी कम दी हुई है कि दो गलियां छोड़ के मैं एक किलोमीटर गया, आधा किलोमीटर गया, तो उसने इतनी माइलेज से पेट्रोल लिया। बट एक्चुअल में ये मेरे को 19-20 भी दी हुई है इसी ने और इतनी कम भी दी हुई है इसी ने। ये डिपेंड करता है कि आप कैसे चला रहे हो, कौन सी रोड पे चला रहे हो और कितनी ब्रेक लग रही है आपकी गाड़ी की, ठीक है। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना। Thank you so much.